आपके बाद Samsung Galaxy M34, F34 या A34 कोई भी फोन है तो यहाँ पे आप Samsung account का password कैसे change कर सकते हैं अपने फोन में तो आप यहाँ पे setting पे जाएंगे यहाँ पे आपका Samsung account login होगा तो आप इस पे click कर लेंगे इसकी बाद यहाँ पे आपको security and privacy का option देखने को मिलेगा अगर password set नहीं है तो आईसा आएगा तो आप इस पे click कर लेंगे और यहाँ पे password के option पे ऐसे orange कलर का mark आएगा तो आप इस पे click कर लेंगे ठीक है और यहाँ पे go to inbox पे click कर लेंगे continue तो यहाँ पे आपको अपना account sign in करने के लिए बोल रहा है तो जिस भी account से link है वो account sign in कर देंगे यहाँ पे next पे click कर देंगे और अपना password एंटर कर देंगे यहाँ पे password एंटर कर दिया इसके बाद next पे click कर देंगे अगर आपका account यहाँ पे already login है तो आपको इतने step करने की ज़रूरत ने पड़ेगी यह वाल आपका skip हो जाएगा page यह वाल आ जाएगा direct तो यहाँ पे इसको मैं never कर दूंगी और इस पे click कर दूंगी यहाँ पे आ रखा है यह Samsung account wait कर देंगे got it कर देंगे पहले कट कर देंगे अब यहाँ पे Samsung account की तरफ से आपको option मिलेगा यह वाला आप इस पे click करेंगे Samsung account registered password इस पे click करना है इसकी बास sign in पे click करेंगे और यहाँ पे इसकी बास यहाँ पे आपको click करना है यह सारे information आपको देखने को मिल चाहेंगे इसमें service place privacy security security पे click करेंगे go to inbox इस पे click करना है और इस पे click करेंगे अब यहाँ पे आपको अपना नया पासफ़र्ट जो भी आपको सेट करना है उसको सेट करेंगे तो यहाँ पे थोड़ा सा हाइड कर देती हूं पासवर्ट यहाँ पे जो मैंने डाला है वही सेम पासवर्ट यहाँ भी डाला है वेरिफाइ करने के लिए ठीक है इसके बाद आपको नेक्स्ट पे क्लिक करना है और यहाँ पे इस पे क्लिक कर देंगे डन पे क्लिक कर देंगे ठीक है इसके बाद बैक कर देंगे अब दुबारा से सैटिंग को लेंगे इस पे क्लिक करेंगे पासवर्ट आपका सैट हो चुका है देख सकते हैं कि यहां प्याइं चुका है यहुआ पे अगर चेंज करना तो चैंज कर सकते हैं करंश डाल के तो पर न्यू पस्वर डाल के फिर ऐंड़ कर देंगे क्रेंगे तो आपका यह जो अकाउंट है, Samsung account यह मेरे सारे Samsung account में login है, इस वज़े से security purpose के लिए कह रहा है कि या तो आप password चेज कर लो या तो device remove कर दो, मतलब जो भी account आपका login है, वहां से remove कर दो, तो यह सब मैं अभी नहीं करूंगे, इसके लिए मैंने back कर दिया, देख सकते ही हो गया है, कोई द मिलते हैं आपको एक नेक्स वीडियो में तब तक के लिए नमस्कार,